हमारे एक भाई ने online order किया iPhone 14 Pro Max पर डबा खोलते ही उसकी तो लग गई लंका अब हुआ ये कि डबा खोला फोन निकाला तो फोन स्टार्टिंग में सेट अप करने के लिए बोलता है तो इस फोन में already सेट अप हुआ पड़ा था ये कैसे पॉसिबल है और साथ में फोन में पह फिर भी उसे जमा नहीं वो गया जी Apple के स्टोर पे और वहां पे चाके उनके बंदे को जब दिखाया तो उसने clear बोल दिया भया ये है नकली अब हमारा भाई बिचारा एक लाख रुपई से उपर खर्च कर चुका है और रीटेलर जहां से पॉन मंगाया उसने साफ मना कर अब वो बिचारा कंज्यूमर कोड के चकर काटने में मजबूर हो गया है अब आप ही सोचो यार एतना पैसा लगाने के बात भी अगर आपकी लंका लग जाए तो क्या सही लगया कॉमेंट में जरू पताना